हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह फिर से मैं आप लोगों के साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए देर ना करते हुए आज की मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बहुत ही टेस्टी गेहूं के आटे और आलू का क्रिस्पी कुरकुरा नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल में एक कप इतना आटा लिया है। ये वही नॉर्मल आटा है जिससे हम रोज़ रोटी वगैरह बनाते हैं। इसी के साथ ही नाश्ता जो है अच्छे से क्रिस्पी बने, इसलिए मैंने यहाँ पर लगभग तीन चम्मच इतनी सूजी डाली है। साथ ही में हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। आधा चम्मच के करीब मैंने अजवाइन डाला है। कलर के लिए एक चुटकी हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी के साथ ही नाश्ता जो है और भी अच्छे से क्रिस्पी और कुरकुरा बने, इसलिए मैंने यहाँ पर लगभग दो से तीन चम्मच तेल डाला है। रिफाइंड तेल का मैंने इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो तेल की जगह में घी भी डाल सकते हैं, लेकिन तेल डालने से नाश्ता जो है ज़्यादा देर तक क्रिस्पी बना रहता है, इसलिए हमें यहाँ पर तेल का इस्तेमाल करना है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से हाथों से क्रम्बल करते हुए इसमें सभी मोयों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना अच्छे से आप मोयों को मिक्स करते हैं ना, उतना ही अच्छा आपका नाश्ता जो है बन के तैयार हो जाता है। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं सभी मोयन को मैंने अच्छे से लगाकर तैयार कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस आटे में से दो चम्मच इतना आटा साइड में रखेंगे, यानी कि मैंने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। इस आटे का इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। इसके बाद हम इस आटे को गूंद देंगे। तो गूंदने के लिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें आटे को गूंदना है। इस आटे को हम ना तो ज़्यादा सख्त लगाएंगे ना ही ज़्यादा मुलायम लगाएंगे। मतलब रोटी या पूरी बनाने के लिए हम डो लगाते हैं ना, उससे हल्का सा सख्त आटा हमें यहाँ पर लगाना है। धीरे धीरे आप देख सकते हैं सभी आटे को मैंने अच्छे से गूंद के तैयार कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे कवर करके 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है तो सूजी जो है काफ़ी अच्छे से फूल जाएगी, साथ ही आटा भी अच्छे से सेट हो जाएगा। डो सेट हो रहा है तब तक हम इसके लिए एक चटपटी आलू मसाला की स्टफिंग जो है बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल में तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को मैंने उबालने के बाद रूम टेम्परेचर पे अच्छे से ठंडा कर लिया था। अब हम क्या करेंगे, इसे पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश करेंगे। आप चाहे तो आलू को हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि जब हम इसे हाथों से मैश करते हैं तो इसमें काफ़ी सारी गुठलियाँ वगैरह रह जाती है, इसलिए आलू को हमें अच्छे से मैश करके ही डालना है। आलू यहाँ पर अच्छे से मैश कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। इसी के साथ ही मैंने यहाँ पर आधा चम्मच इतने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, इसे भी डालेंगे। इसके साथ ही एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ करी पत्ता डाला है। चटपटे फ्लेवर के लिए कुछ मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच जीरा डाला है। इसी के साथ ही आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। सिर्फ बेसिक मसालों का ही इस्तेमाल मैंने इस आलू मसाला बनाने के लिए किया है। आप चाहे तो चाट मसाला, आमचूर पाउडर या नींबू का रस वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं।
मिक्स करेंगे सभी मसालों को आलू के साथ अच्छे से। कम समय में बहुत ही टेस्टी और चटपटी ये स्टफिंग जो है बन के रेडी हो जाती है। किसी भी पराठे या सैंडविच के ऊपर भी आप इसे आसानी से लगा सकते हैं। जैसे आलू मसाला यहाँ पर अच्छे से तैयार हो जाएगा, हम तुरंत आटे को चेक करेंगे। तो देखिए डो भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। फिर से एक बार इसे अच्छे से गूंदेंगे। हमने जो इसमें सूजी डाला था ना, तो सूजी भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फूल गए। अब हम क्या करेंगे, इस डो की दो लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। एक ही साइज़ में हमें लोइयाँ बनानी है। हमें इसकी एक पतली सी रोटी जो है बनाकर तैयार करनी है। जैसे कि हम चपाती वगैरह बनाते हैं ना, बस वैसे ही इसे बनाना है। लेकिन इस चपाती को हम ना तो ज़्यादा पतला रखेंगे, ना ही ज़्यादा मोटा करेंगे। हल्का सा मीडियम ही हमें इसे रखना है। दोस्तों, अगर आप समोसा, कचौड़ी, पकौड़ा खाने के शौकीन हैं तो इस गेहूं के आटे और आलू से बने चटपटे नाश्ते की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। बच्चे बड़े घर में सभी को पसंद आएगी। साथ ही हमने इसमें गेहूँ के आटे से बनाए तो ये काफ़ी हेल्दी भी है। देखिए यहाँ पर धीरे धीरे करके सभी चपाती को हमें अच्छे से बेल के तैयार कर लेना है। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने चपाती को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस से और एक चपाती जो है बनाकर तैयार कर लेंगे। दोनों रोटी यहाँ पर बन के रेडी हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक चम्मच इतना टोमेटो केचप लगाएंगे। टोमेटो केचप जो है बच्चों को ज़्यादा पसंद होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसमें थोड़ा सा टोमेटो केचप का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो ग्रीन चटनी या रेड चिल्ली सॉस वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं। इस तरीके से हल्के हाथों से सभी टोमेटो केचप को हम रोटी के ऊपर अच्छे से लगाएंगे। साथ ही में हमने जो आलू मसाला लिया था ना, तो इसे थोड़ा थोड़ा लेके इसकी एक पतली सी लेयर जो इस रोटी के ऊपर लगानी है। अचानक कुछ ना कुछ चटपटा कुरकुरा खाने का मन करे तो उस समय आप तुरंत ही गेहूं के आटे और आलू का नाश्ता जो है घर पे बना सकते हैं। और देखिए धीरे धीरे सभी आलू मसाले की स्टफिंग को हमने रोटी के ऊपर लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, हमने जो दूसरी रोटी बना के रखी थी ना, तो इसे फिर से इसके ऊपर डालेंगे और इस तरीके से पकड़ते हुए सभी किनारों को हम अच्छे से पैक करेंगे ताकि ये नाश्ता जो है तेल में जाने के बाद बिल्कुल भी खुले ना। तो देखिए यहाँ पर सभी रोटी के किनारों को मैंने अच्छे से पैक कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके पीसेस कट करेंगे। इसे कट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये छोटे वाले कटर का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो पिज़्ज़ा कटर या चाकू से भी बड़ी आसानी से इसे कट कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसे समोसा शेप में कट कर रही हूँ, तो आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी शेप में यहाँ पर इसे कट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें इसे समोसा शेप में कट करना है। और देखिए इस तरीके से एक एक करके मैंने सभी पीसेस को अच्छे से कट कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ी देर साइड में रखेंगे और इसके लिए एक स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। स्लरी बनाने के लिए मैंने पहले ही आटे में से कुछ आटा जो है निकाल के रखा था। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच इतनी सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल इसमें ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन तिल डालने से नाश्ता जो है ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। साथ ही में हमने इसमें एक चुटकी हल्दी, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ करी पत्ता और इसी के साथ ही मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाला है। अब हम क्या करेंगे, इसमें पानी डाल के इसकी एक पतली सी स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। स्लरी बनाने के लिए आप चाहे तो मैदे का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गेहूं के आटे का नाश्ता बना रहे हैं ना, इसलिए मैंने यहाँ पर गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है।
जब हमने आटे में मोयन लगाया था ना, उसी आटे को मैंने निकाल के साइड में रख दिया था, क्योंकि इससे क्या होता है कि नाश्ता जो है काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी और कुरकुरा बनता है। गेहूँ का आटा है इसलिए इसमें गुठलियाँ वगैरह भी जल्दी हो जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसे लगातार चलाते हुए काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पतली सी स्लरी जो है बन के रेडी हो चुकी है। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। इसके लिए मैंने गैस ऑन करके पहले ही कढ़ाई में तेल जो है गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम क्या करेंगे, एक एक पीस लेंगे और इसे स्लरी में अच्छे से डिप करके कढ़ाई में छोड़ेंगे। नाश्ते का शेप थोड़ा सा बड़ा था इसलिए मैंने यहाँ पर बड़े बाउल में ही स्लरी को बनाया है ताकि डिप करने में हमें और भी आसानी हो जाए। एक बैच में जितना नाश्ता एडजस्ट होता है उस हिसाब से डालें, बाकी का नाश्ता आप सेकंड बैच में भी फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए शुरू में मैंने यहाँ पर इसके तीन ही पीस डाले हैं, बाकी के पीस हम सेकंड बैच में फ्राई करेंगे। नाश्ता तेल में डालने के बाद गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है और हाई फ्लेम पे लगभग चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। गेहूं के आटे का नाश्ता इसलिए हमेशा हाई फ्लेम पे ही फ्राई करें। अगर आप इसे लो फ्लेम पे फ्राई करते हैं तो इससे क्या होता है कि ये नाश्ता जो है ज़्यादा ऑयली बन जाता है। पाँच से छः मिनट के बाद आप देखेंगे नाश्ता जो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है, बढ़िया कलर जो इस नाश्ते में आ चुका है। तो अब हम सेम प्रोसेस से बाकी का बचा हुआ नाश्ता भी इस तरीके से फ्राई करके तैयार करेंगे। इस नाश्ते को आप सुबह ब्रेकफास्ट में, बच्चों के लंच बॉक्स में, इतना ही नहीं तो शाम की छोटी मोटी भूख के लिए भी बनाकर खा सकते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी रेसिपी है क्योंकि हमने इसमें गेहूं के आटे का इस्तेमाल किया है। तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे कल ऐसी नई आसान और हेल्दी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।